अभी शेक्री पहले ना मैं बहुत हैजिटेंट था आज के सेशन में आने के लिए मैं आपको बता हूँ क्योंकि पिछले जो चार-पाच हफते हैं मेरे जिन्दी के सबसे ज़्यादा कठिन रहें सबसे ज़्यादा कठिन मैं इतना पेन में रहा हूं कभी अपनी पूरी लाइफ में और उसका रीजन यह था कि मेरा च्छोटा बेटा है करीब दो साल को होने वाला उसकी तब्वेत काफी खराब थी और हमने कुछ टेस्ट कराये थे उसके रिजल्स काफी डिस्टरबिंग आये थे तो बहुत ही सब्सक्राइब कर रहा था क्योंकि जब आप कोर्स सिखा रहे हैं कुछ लीट कर रहे हैं तो पूरी मानदारी के संग वो रोल निम्हाना है पर अंदर से एक तडप उठ रही थी अंदर से दर्द था वह मैं जानता हूं कि क्या गो त्रू कर रहा था इन फैक्ट एक कोर्स म और उन्हें बोला कि सार आपकी जैसी स्माइल ले जाओं बस और उस मोमेंट पर आल्मोस्ट टीयर इन मैं रोने वाला था मैं क्योंकि मुझे पता था कि अंदर मेरी कितनी तडब चल रही है और मुझे उस पक्ति समझ में आया कि it's not me who's teaching this समझ में तो आता है अगर इस situation मे भी सामने वाले को मेरे में वह डिवाइन एनरजी दिख रही है तो मतलब यह गुरू ही करना तो यह तरब के संगसंग एक विश्वास भी था कि कुछ भी हो जाए तो मेरे अंदर से बहुत तडब हो रही थी कि गुरू बात कर लो बच्चा जब परिशान होता है तो क्या ह मा का रूप है तो मुझे अंदर बहुत तड़ा बुट रही थी गुरू जी प्लीज एक बार बात कर लो और मैं यहां पर कैने ना में गुरू जी उस टाइम बैंगलाओर में तो उस टाइम एक हमारी एक एंजल है अभी वो गुरुदेफ से मिलने के विवे दिल्ली में है मेगा जी कहने को तो मेरी स्टुडेंट हैं बट चीस कॉंटिबूटेट सो मच इन मा लाइफ लाइक सो मैनी पीपल है तो आश्रम में थी उन्होंने का कि मैं आप से गुरुदेव से वीडियो कॉल पर बात कराती हूं मैं सुबह आयू शोमा के लिए जाती हूं कम लोग हो वो मुझसे कोशन पूछ रहे हैं फिर मैं जवाब दे रहा हूं फिर वो कोशन पूछ रहे हैं पर एंड में वो फोन की उपर ऐसे हाथ रखे आश्रम और बोले हो जाएगा इतना बोले और उसके बाद क्या हुआ हमें पता नहीं है पर पिछले दो हफतों में हमने मैजिकल टांस्फोमेशन देखा अपने बेटे में और नाव इस बैक टू नॉर्मल दे नटिंग नोट विव दन डिफरेंटली दाट वर दूइंग बिफोर और वी बीन दूइंग आफ्टर जैसा पहले चल रहा था हमने अपनी तरफ से कुछ एफट में चेंज नहीं आय सेकेंडली जो बार-बार किना कई सारे सीने टीचर से में सुनता रहता था कि ही विल ऑल्वेस भी देर वेन यू थिंग वेन यू नीडिम नॉट वेन यू तो उनको पता था मैं इस तडप में हूं तो उन्होंने फोन पर भी बात करके मुझे करीब पर भी एक मिनिट दिय जो कितनी बड़ी बात है